चंद्रमा। जन्म कुंडली के बारहवें भाव में चंद्रमा हो तो ये अपने आप में बड़ा ही श्रेष्ठ है। मैं पहले तो ये बता दूं कि इसकी कुछ कमियां भी हैं, जैसे जातक के जीवन में कुछ मामूली उत्थान पतन जातक को देखना पड़ता है। वैसे मुझे लगता है सबको अपने जीवन काल में उत्थान पतन देखना पड़ता है। दूसरी एक मामूली कमी है, मानसिक अशांति जातक को थोड़ा ज्यादा ही रहता है। चंद्रमा मन है और व्यय भाव में हो तो जातक अपने मन का व्यय बहुत ज्यादा करता है, तो मन का व्यय बहुत ज्यादा हो तो भी जातक को मानसिक अशांति तो होगी। लेकिन अच्छाई क्या है? निसंदेह ऐसा जातक अद्भुत होता है। यूं समझ लीजिए कि उगते सूर्य के समान, जब सूर्य निकल रहे हों तो इस इनके निकलते ही जैसे बाकी के तारेगण छुप जाएं वैसा, अर्थात ऐसा जातक अपने जीवन काल में जब उदित होता है तो सबको निसंदेह सम्मोहित कर लेता है। इसलिए तो मैंने कहा कि मित्रों में तो ये जातक लोकप्रिय होता ही है, शत्रुओं में भी प्रिय लोकप्रिय होता है। शत्रु भी अगर इसके हैं तो वो भी इसका सम्मान करते हैं। धर्म के मामले में पूरी तरह से ये समर्पित होता है जातक जिसकी जन्म कुंडली के बारहवें भाव में चंद्रमा हो। यह अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति है। अब जैसा मैंने कहा मामूली कुछ परेशानी, एक छोटी सी परेशानी चंद्रमा के बारहवें भाव में होने से और भी होता है। वो क्या है? निसंदेह ऐसा जातक धार्मिक धर्म प्रवृत्ति वाला और समाज में लोगों की मदद करने वाला होता है, इसीलिए लोकप्रिय होता है। लेकिन अगर बारहवें भाव में बैठे चंद्रमा पर किसी पापग्रह की दृष्टि हो तो पुरुष की कुंडली में है तो बाईं आंख और स्त्री की कुंडली है तो दाहिनी आंख में परेशानी आ जाती है। चंद्रमा शीतलता है और नेत्र में अग्नि है। जब इस भाव में और जन्म कुंडली का दूसरा और बारहवां जो भाव है वो नेत्र को दर्शाता है। जब यहां पर चंद्रमा होंगे तो इसमें शीतलता ला देंगे और नेत्र में अगर शीतलता आ जाए, नेत्र में अधिक तेज आ जाए तो दोनों ही अवस्थाओं में नेत्र खराब हो जाता है। यानी सूर्य और मंगल भी द्वितीय और द्वादश में पापग्रह से दृष्ट होने पर वैसे ही जातक को नेत्रविहीन बनाते हैं या नेत्र कमजोर कर देते हैं। चंद्रमा की स्थिति भी वैसी है, ये शीतल कर देते हैं। चूंकि सूर्य और मंगल की लाइट ज्यादा है तो आंखों की जो रोशनी है वो लाइट नहीं तो वो कमजोर पड़ जाती है, और चंद्रमा शीतल है तो शीतल कर देते हैं, तो आंखों में थोड़ी परेशानी। लेकिन जैसा मैंने कहा बाकी मामलों में ऐसा जातक निसंदेह एक अत्यंत श्रेष्ठ जीवन देखता है, एक अत्यंत श्रेष्ठ जीवन।